Good morning students, YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में लॉर्ड कार्नवालिस के जो न्याय संबंधी सुधार हैं उनके बारे में पढ़ेंगे। तो देखिए स्टूडेंट्स, इससे पहले वाले वीडियो में हमने आपको लॉर्ड कार्नवालिस द्वारा किए गए जो भी सुधार हैं उनके बारे में पढ़ाया था, ठीक है। तो हम अब आपको आ, मतलब कार्नवालिस ने जो भी जिस क्षेत्र में सुधार किए थे उन सभी के बारे में पर्टिकुलर मतलब क्षेत्र के बारे में आपको बताएंगे, ठीक है। तो देखिएगा, जब लॉर्ड कार्नवालिस भारत आता है तो भारत की ऐसी कंडीशन होती है कि यहाँ पे काफ़ी कुछ मतलब व्यवस्थाएं बिखरी हुई थी और हेस्टिंग्स के मतलब कंट्रोल से बाहर थी सारी चीज़ें। तो जो लॉर्ड कार्नवालिस है इसने आते ही सबसे पहले मतलब जैसे प्रशासनिक सुधार सुधार भी किए थे, न्याय संबंधी सुधार भी किए, सैनिक सुधार भी किए, ठीक है। तो इन्हीं मतलब सुधारों में से एक है आपका न्याय संबंधी सुधार। तो देखिएगा, जो लॉर्ड कार्नवालिस हैं इसने जो भी मतलब अपने न्याय संबंधी जो भी सुधार किए हैं इनको हम मतलब लॉर्ड कार्नवालिस के द्वारा किए गए जो न्याय संबंधी सुधार हैं इनके लिए कई तरह की अदालत बनाई गई जो इस प्रकार थी। कौन कौन सी थी वो, जैसे कि दीवानी अदालत, ठीक है, और फिर आपके जैसे फौजदारी अदालत, और फिर आपके कलेक्टरों से न्याय संबंधी अधिकार ले लेना, सरकार पर मुकदमा चलाने की सुविधा, दीवानी तथा फौजदारी कानूनों का आधार और कार्नवालिस कोड, ठीक है। तो कई बार एग्जाम में इससे संबंधित बड़ा क्वेश्चन पूछ लेते हैं, इसलिए हमने यहाँ पे इसके बारे में आपको डिटेल से बताने की कोशिश की है। तो देखिएगा, पहला पॉइंट है दीवानी अदालत। तो जो दीवानी अदालत है इस इनका जो संगठन है ये चार अदालतों में किया गया था। और ये चार अदालत कौन कौन सी थी? छोटी दीवानी अदालत है, जिला दीवानी अदालतें हैं, और आपकी प्रांतीय दीवानी अदालतें हैं, और सदर दीवानी अदालतें हैं, ठीक है। तो देखिएगा, जो छोटी दीवानी अदालत थी ये न्याय की सबसे छोटी इकाई थी। इसका अध्यक्ष अमीन अथवा मुंसिफ होता था और इन अदालतों के दीवानी क्षेत्र के छोटे छोटे मामलों का निर्णय होता था तथा साधारण अदालतों को पचास रुपये तक के मुकदमे सुनने का अधिकार होता था। तो ये था दीवानी अदालत में छोटी दीवानी अदालत, ठीक है। फिर मतलब एक था आपका जिला दीवानी अदालतें। तो जो छोटी दीवानी अदालतें हैं इनके ऊपर जिला दीवानी अदालतें स्थापित की गई। इन अदालतों का प्रधान एक अंग्रेज न्यायाधीश होता था तथा उसकी सहायता के लिए हिंदू व मुसलमान परामर्शदाता भी नियुक्त किए जाते थे। इन अदालतों में छोटी दीवानी अदालतों के विरुद्ध अपील सुनी जाती थी, ठीक है। तो छोटी दीवानी अदालत, जिला दीवानी अदालत और प्रांतीय दीवानी अदालतें। तो जिला न्यायाधीशों के ऊपर चार प्रांतीय न्यायालय होते थे जहां दीवानी अदा जहां जिला दीवानी अदालतों के विरुद्ध अपील की जा सकती थी। ये अदालतें कलकत्ता, ढाका, मुर्शिदाबाद और पटना में स्थापित थी, ठीक है। प्रत्येक प्रांतीय अदालत में तीन अंग्रेज न्यायाधीश की नियुक्ति की जाती थी। न्यायाधीशों को सहायता देने के लिए एक काजी, एक मुफ्ती और एक पंडित की नियुक्ति की जाती थी।
एक हज़ार रुपयों तक के मुकदमों के लिए प्रांतीय न्यायालयों में अपील की जा सकती थी। इससे अधिक राशि के मुकदमों की अपील सदर दीवानी अदालत में की जा सकती थी, ठीक है। तो जो आपका दीवानी अदालत है, इसमें छोटी दीवानी अदालत, जिला दीवानी अदालत, प्रांतीय दीवानी अदालत और सदर दीवानी अदालत। जो सदर दीवानी अदालत है, ये प्रांतीय दीवानी अदालतों के ऊपर एक सदर दीवानी अदालत होती थी और इसका मुख्यालय कलकत्ता में था। इस अदालत का अध्यक्ष गवर्नर जनरल होता था तथा उसकी कौंसिल के सभी सदस्य इस अदालत के सदस्य होते थे। प्राय सब प्रकार के दीवानी अदालतों मुकदमों के लिए यह अंतिम न्यायालय था। पाँच हजार रुपये से अधिक के मुकदमों की अपील लंदन में सम्राट की कौंसिल में की जा सकती थी, ठीक है। और मतलब अब अगला पॉइंट आता है आपका फौजदारी अदालत। तो फौजदारी अदालतों का संगठन कैसे बनता था? इसमें छोटी फौजदारी फौजदारी जो अदालतें होती थी, जिला फौजदारी अदालतें, प्रांतीय फौजदारी अदालतें, सदर निजामत अदालत और मतलब कलेक्टरों से जो मतलब इससे संबंधित जो न्याय संबंधी अधिकार भी थे, ठीक है। तो जो फौजदारी अदालतें हैं, इसमें देखिएगा जो फौजदारी जो अदालतें हैं, इनके संगठन में छोटी फौजदारी अदालतें आती थी। ये फौजदारी मामलों की सबसे छोटी इकाई होती थी। इन अदालतों का अध्यक्ष कौन होता था? दरोगा, या इसको थानेदार भी कहते थे। ये अदालतें छोटे छोटे फौजदारी मुकदमों की सुनवाई करती थी। और जिला फौजदारी अदालतें, इन अदालतों में एक अंग्रेज न्यायाधीश नियुक्त किया जाता था तथा उसकी सहायता के लिए एक स्थानीय व्यक्ति की नियुक्ति की जाती थी। इन अदालतों में छोटी फौजदारी अदालतों के निर्णयों के विरुद्ध अपीलें सुनी जाती थी। फिर आता था आपका फौजदारी अदालतों के संगठन में प्रांतीय फौजदारी अदालतें। तो छोटी फौजदारी अदालतें, जिला फौजदारी अदालतें और प्रांतीय फौजदारी अदालतें। तो इसमें जो प्रांतीय फौजदारी अदालतें, इसमें जिला फौजदारी अदालतों के ऊपर चार प्रांतीय अदालतों की स्थापना की गई। ये अदालतें कलकत्ता, मुर्शिदाबाद, पटना और ढाका में स्थापित थी। प्रत्येक प्रांतीय फौजदारी अदालत के दो दो अंग्रेज न्यायाधीश नियुक्त किए जाते थे और उन्हें कानूनी सलाह देने के लिए प्रत्येक न्यायालय में तीन तीन सलाहकारों की नियुक्ति की जाती थी। इन अदालतों के न्यायाधीश अपराधों की छानबीन के लिए अपने अपने प्रांत का दौरा करते थे तथा उसके बाद वे अपना निर्णय देते थे। इन अदालतों द्वारा किए गए मृत्युदंड की स्वीकृति सदर निजामत अदालत में लेनी पड़ती थी, ठीक है। और जो फौजदारी अदालतें हैं, इनके संगठन में जो अंतिम जो संगठन है वो है सदर निजामत अदालत। फौजदारी मामलों के लिए यह अंतिम न्यायालय था जिसका मुख्यालय कहाँ था? कलकत्ता में। तो सदर निजामत अदालत है, इसका मुख्यालय कहाँ था? कलकत्ता में। और इस अदालत का जो अध्यक्ष है वह स्वयं गवर्नर जनरल ही होता था। गवर्नर जनरल तथा उसकी कौंसिल के सदस्य फौजदारी मामलों की सुनवाई करते थे और इस अदालत का निर्णय अंतिम निर्णय होता था, ठीक है।
और अगला पॉइंट आता है कलेक्टरों से न्याय संबंधी अधिकार ले लेना, ठीक है। तो लॉर्ड कार्नवालिस ने कलेक्टरों को केवल राजस्व की वसूली का कार्य सौंपा और न्याय कार्य के लिए प्रत्येक जिले में जिला जज नियुक्त किए गए। अगला पॉइंट आता है सरकार पर मुकदमा चलाने की सुविधा। तो कलेक्टरों की सरकारी कार्यवाही के विरुद्ध दीवानी अदालतों में मुकदमे चलाए जा सकते थे। इस प्रकार जमींदारों के अधिकारों में हस्तक्षेप करने पर और अधिकारों का दुरुपयोग करने पर सरकारी पदाधिकारियों के विरुद्ध मुकदमे चलाए जा सकते थे, ठीक है। दीवानी और फौजदारी कानूनों का आधार। तो दीवानी मुकदमों में हिंदुओं के लिए हिंदू कानून तथा मुसलमानों के लिए मुस्लिम कानून प्रयोग में लाया जा लाया जाता था और फौजदारी मुकदमों के निर्णय मुस्लिम कानून के अनुसार किए जाते थे, ठीक है। और जो कार्नवालिस कोड है इसके बारे में हम हमने आपको पहले पढ़ाया है और एक बार फिर से देख लीजिएगा, मतलब जो आपका कार्नवालिस कोड था इसके बारे में, और मतलब वही है, हमने आपको पहले ये सब बता दिया है। तो दीवानी अदालतों का संगठन, इसके अंतर्गत जैसे चार अदालतें थी, छोटी दीवानी अदालत, जिला दीवानी अदालत, प्रांतीय दीवानी अदालतें, सदर दीवानी अदालत। और फौजदारी अदालतों के संगठन में छोटी फौजदारी अदालतें, जिला फौजदारी अदालतें, प्रांतीय फौजदारी अदालतें, सदर निजामत अदालत, ठीक है। और कलेक्टरों से न्याय संबंधी अधिकार भी हमने आपको बताया। भाई कलेक्टरों से न्याय संबंधी जो अधिकार है वो ले लिए गए थे। लॉर्ड कार्नवालिस ने कलेक्टरों को केवल राजस्व की वसूली का कार्य सौंपा और न्याय कार्य के लिए प्रत्येक जिले में जिला जज नियुक्त किए गए। सरकार पर मुकदमा चलाने की सुविधा और दीवानी और फौजदारी कानूनों का आधार, ठीक है, ये हमने आपको सब समझा दिया है। अब आपका अंतिम पॉइंट आता है कार्नवालिस कोड। तो का, लॉर्ड कार्नवालिस ने सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में न्याय व्यवस्था में सुधार लाने के उद्देश्य से नियमों की एक संहिता तैयार करवाई, जिसे कार्नवालिस कोड कहा जाता है। और ये जो कोड था इसकी दो विशेषताएं थी। फौजदारी न्यायालयों में भारतीय न्यायाधीशों के स्थान पर यूरोपीय न्यायाधीशों की नियुक्ति और न्याय व्यवस्था को प्रशासन से अलग करना। कार्नवालिस के पहले जिला कलेक्टरों को न्याय का कार्य भी करना पड़ता था, परंतु कार्नवालिस कोड के अनुसार कलेक्टर को केवल राजस्व वसूली का कार्य सौंपा गया और न्याय कार्य के लिए प्रत्येक जिले में जिला जज नियुक्त किए गए। कार्नवालिस कोड में कठोर और अमानुषिक दंड को समाप्त कर दिया गया। अंग भंग सूली पर चढ़ाकर मारना, इन सब दंडों को समाप्त कर दिया गया और इसके स्थान पर अपराधियों को कठोर कारावास की सजा देने की व्यवस्था की गई। वकीलों को लाइसेंस देने की भी व्यवस्था की गई। सरकार द्वारा वकीलों के लिए फीस निर्धारित कर दी गई। इस नियम का उल्लंघन करने वालों को अयोग्य घोषित करने की व्यवस्था की गई। कार्नवालिस ने न्यायालय के अधिकारियों के वेतन आ, मतलब इनके जो न्यायालय के जो भी अधिकारी लोग थे इनके वेतन बढ़ा दिए। कंपनी के कर्मचारियों और अधिकारियों पर अनुचित और गैर कानूनी कार्य करने पर मुकदमा चलाए जाने की भी व्यवस्था की गई, ठीक है। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, कार्नवालिस के जो न्याय संबंधी जो परिवर्तन है उनके बारे में हमने यहाँ पे जानकारी प्राप्त की और आगे के वीडियो में हम आपको उसके और अन्य जो सुधार किए गए थे उनके बारे में बताएंगे। तो देखिएगा मतलब कि ये जो इसका न्याय संबंधी जो सुधार है इसके बारे में निष्कर्ष रूप में हम कह सकते हैं कि सत्रह सौ सत्तासी से तिरानवे ईस्वी के मध्य किए गए जो न्यायिक परिवर्तन हैं वो मतलब काफ़ी दोषपूर्ण भी सिद्ध हुए हैं, क्योंकि न्याय प्रशासन उस समय तक उपयोगी नहीं हो सकता था जब तक वह उन लोगों के रीति रिवाज और परंपरा के अनुकूल न हो जिसकी भलाई के लिए प्रशासन स्थापित किया गया था। और मतलब ये बात हम इसलिए कह सकते हैं क्योंकि भाई जो जो भी अधिकारी थे न्याय से संबंधित उन सब का मतलब भारत मतलब जो कार्नवालिस है उसने सबको उन अधिकारियों को यूरोपीय लोगों को लिया था उस मतलब उसके लिए और भारतीयों को नहीं लिया था, तो वो यहाँ के बारे में क्या समझेंगे। अतः जो उसके न्याय संबंधी सुधार थे उनमें मतलब सबसे प्रमुख दोष भी यही था, ठीक है। तो इसी प्रकार से हम आपको और भी आगे मतलब इतिहास विषय से संबंधित महत्वपूर्ण बताएंगे। तब तक बने रहें हमारे YouTube channel IndiaOldDays पे।